जुले बच्चो आज हम लोग साथवी कक्षा की पाठे पुस्तक किशोर भारती में से युनेट 3 के स्लेबस में से एक पाठ करेंगे तो शुरू करते हैं आज का पाठ बच्चो पाठ शुरू करने से पहले आप लोग जरा यहां पर अपने नजर मारिये यहां पर मैंने दो चित्र जो है मैंने चिपका रखे हैं आप लोग इन चित्रों को देखकर इनको पहचानने की कोशिश कीजिए कि आप लोग इन चित्रों को पहचान पा रहे हैं या नहीं आशा करते हूं कि कुछ बच्चों को तो पता चल गया होगा कि यह किसका चित्र है परन्तु कुछ बच्चों को अभी भी नहीं पता चला होगा तो जिनको पता चल गया है कि यह किनका चित्र है बहुत अच्छी बात है जिनको नहीं पता चला कोई बात नहीं मैं अभी इनके बारे में आपको बताती हूँ इनहीं के बारे में हम लोग आज बात करेंगे क्योंकि आज का हमारा पार्ट जो है इनहीं के बारे में है ठीक है तो बच्चों जो यहां पे चित्र मैंने दो चिपका रखे हैं ये चित्र है दाता रनपजी का दाता रन्पत जी तो दाता रन्पत जी के बारे में ही हमारा आज का पाठ है तो आपकी पाठ है पुस्तक किशोर भारती के युनिट 3 का स्लेबस है दाता रन्पत तो इसी पाठ को आज हम पढ़ेंगे अब दाता रन्पत के बारे में ऐसे ही में थोड़ा सार बताती हूँ उसके बाद हम पुस्तक से पढ़ेंगे ठीक है तो दाता रन्पत जी का जनम का जनमू से लगभग 20 किलो मिटर दूर बीरपूर नामक गाउं में हुआ था उनके पिता का नाम लद्दा और उनकी माता जी का नाम आलमा था रन्पत का सोभाओ बहुत ही अच्छा था वे बहुत न्यायकारी और दानी व्यक्ती थे लोग उन्हें लड़ाई जगडों का निप्टारा करने के लिए बुलाते थे उनके आसपास उनके गाउं में उनके आसपास जब भी कोई लड़ाई जगडा होता था उसके निप्टारे के लिए दाता रन्पत जी को बुलाया जाता था दोस्तोर कप्टी जागिरदार बांगी चाड़क के विरोध निर्ने देने के कारण धोके से उनकी हत्या कर दी गई अब जब हम पाठ पढ़ेंगे तब हमें पता चलेगा कि उनकी हत्या बांगी चाड़क नामक व्यक्ती ने क्यूं करवाई थी आज भी दाता रणपत के समाधी पर लोग श्रद्धा अंजली अर्पित करते हैं तो उनकी जो समाधी है वहाँ लोग जाते हैं और सम्माल प्रकट करते हैं ठीके बिच्चो तो चलिए हम लोग आज का पाठ जो है वो शुरू करते हैं दाता रंपत पाठ शुरू करने से पहले मैं ये बता दूँ कि जो ये पाठ है ये एक सनवाद के रूप में लिखा गया है अब आप पूछोगे कि सनवाद क्या होता है तो बच्चो सनवाद होता है बातचीत करना, ठीक है, जब हम आपस में बातचीत करते हैं, उसको कहते हैं सनवाद, तो ये जो पूरा पाठ है, ये पाठ सनवाद के रूप में ही लिखा गया है, ठीक है, चलिए पढ़ते हैं पाठ, रमेश सर यह चित्र किसका है अध्यापक तुझे नहीं पता यह तो रणपत का चित्र है कहां से लिया है तुने रमेश मेरे चचेरे भाई के पास था उसने मुझे दिया कह रहा था हम इन्हें दाता कहते हैं अब क्या है यह जो सनवाद है यह एक क्लास में हो रहा है जहां पे एक अध्यापक और कुछ विध्यार्थी हैं उनमें से एक लड़का रमेश एक चित्र लाकर अपने अध्यापक को दिखाता है और पूछता है कि सर ये किसका चित्र है तो अध्यापक उसको बताते हैं कि ये रणपत जी का चित्र है अच्छा और फिर वो रमेश कहता है कि मेरे चचेरे भाई ने चचेरा भाई अर्थात मेरे कazन ने inगलिश में हम उसको कजन कहते हैं चाचा का लड़का ठीक है कहते है मेरे कजन ने डिया है मुझे और वो बता रहा था कि इनको हम दाता कहते हैं अब अध्यापक आगे कहते हैं सभी विद्यार्तियों को कहते हैं कि हाँ बच्चों आपको नहीं पता ये बहुत ही न्यायकारी और दानी व्यक्ति थे इसलिए सभी इन्हें दाता रणपत कहते हैं उनका नाम तो रणपत था परंतु वह बहुत दानी थे न्यायकारी थे अपनी हर चीज किसी भी जरूरत मन को दे देते थे इसलिए उनका नाम दाता रणपत पड़ गया सुर्यकांत सर हमें इनके विशे में सारी बात बताओ कहां रहते थे इनके घर में कौन कौन था अध्यापक तो ठीक है सुनो विध्यार्थी जी सर अब बच्चों को उत्सुकता हुई वे जानना चाहते थे कि किसका चित्र है ये है कौन तो वो उनसे अपने अध्यापक से प्रशन पूछने लगे कि हमें बताईए कि रणपत जी कौन थे उनकी कहानी सुनाईए अध्यापक जम्मों से लगभग 20 किलोमीटर की दूरी पर बीरपूर नाम का गाउं है दाता रणपत का जनम वहां हुआ था रणपत के पिता का नाम लद्दा तथा माता का नाम आलमा था तो यहां पर अब उनका परिचे दिया जा रहा है किसका रणपत जी का अध्यापक रणपत का परिचे दे रहे हैं कि उनका जनम जम्मों से 20 किलोमीटर आगे बीरपूर नामक गाउं में हुआ था उनके पिता जी का नाम लद्दा तथा उनकी माता जी का नाम आलमा था रणपत का सोभाव अत्यंत ही नेक तथा शांती प्रिये था बहुत ही अच्छे सोभाव के थे किसी से कोई लड़ाई नहीं कोई जगड़ा नहीं बहुत ही शांती प्रिये व्यक्ति थे वे कहीं कोई भी लड़ाई जगड़ा होता तो सभी लोग उन्हें समझोता करने के लिए बुलाते थे अब अगर उनके गाउं में कोई उनके लड़ाई या जगड़ा कुछ भी हो जाता था तो निर्ने करने के लिए लोग दाता रनपजी को बुलाते थे तो आगे संदीब कहता है सर आपने पहले ही कहा था कि वे बहुत ही न्यायकारी थे इसलिए लोग उन्हें लड़ाई जगडे का निप्टारा करने के लिए बुलाते होंगे नहीं तो पच्छपात करने वाले को भला कौन बुलाता है तो पच्छपात होता है जो किसी का पक्ष लेता है जो न्याय अच्छी तरह से नहीं करता उसको पच्छपाती कहते हैं तो एक बच्छा संदीब है वो कहता है कि सर अभी तो आपने बताया कि वो बहुत न्यायकारी थे हमेशा न्याय करते थे, इसलिए लोग उन्हीं को जगड़क का निप्टारा करने के लिए बुलाते होंगे, क्योंकि अगर कोई किसी का पक्ष लेता है, तो उस व्यक्ति को तो कोई बुलाएगा भी क्यों, अध्यापक, बच्चों बहुत समझदार हो, आपने बिल्कुल ठी समझा है, प्रतिभा, उनका विवा हुआ था, अब बच्चों को और सुकता हो रही है उनके बारे में जानने के लिए, तो वे पूछते हैं कि उनका विवा हुआ था के नहीं, इस पर अध्यापक उत्तर देते हैं, हाँ, उनका विवा छोटी आयू में हो गया था, उनकी प जो का विवा कर दिया जाता था, उनका भी विवा कर दिया, जल्दी होगी उनकी शादी, तो उनकी जो पत्नी थी, उनका नाम शुकरा था, जो बहुत ही अच्छे सोभाव की, नेक सोभाव की इस्तरी थी, हर संकट की घड़ी में उसने रंपत का साथ दिया, संकट होता है विपदा मुसीबत तो जब भी रणपत पर कोई मुसीबत आई तो शुक्रा जो उनकी पतनी थी वो हमेशा उनके साथ खड़ी रही मोनिका सर मेरे बाबा जी सुनाते हैं कि इन्हें किसी दुस्ट जागिरदार ने धोके से मरवा दिया था अब बच्चे हैं अपने घर से सुनकर आते हैं तो एक बच्ची कहती है मौनिका जिसका नामे वो कहती कि मैंने सुना है दाता रणपत जी को एक जागिरदार दुस्ट बहुत बुरे व्यक्ति बुरे जागिरदार ने धोके से मरवाया था अध्यापक हाँ बात बिलकुल खीक है पर इसके पीछे भी एक कहानी है विध्याथी सर हमें सारी बात सुनाओ कि ऐसा क्यूं हुआ था कि उनको मारा क्यूं गया था अध्यापक उस समय डुगगर परदेश का याएक शेत्र छोटी छोटी जागिरों में बटा हुआ था तथा बीरपूर का जागिदार बांगी चाड़क था तो अध्यापक उनको बताते हैं डुगगर परदेश जो जम्मू के साइट की जगए हैं हम उसको डुगगर कहते हैं उसको डुगगर परदेश कहते हैं तो पहले डुगगर परदेश पर जागिरदारों का जो था उनका राज चलता था तो इसी तरह बीरपूर का जो जागिदार था वो था बांगी चाड़क वह बहुत ही दुस्ट बहुत ही कप्टी तथा दूसरों के अधिकार हथ्या आने वाला था बड़ा ही दुस्ट व्यक्ति बड़ा ही बुरा व्यक्ति था किसी के पास कोई चीज रहने ही नहीं देता था हर चीज वो छीन लेता था बांगी के शरीक उसने चल कपट के द्वारा अपने शरीक भाईयों की जमीन हत्याई हुई थी अब उसने धोके से चल करके अपने भाईयों की जमीन भी उसते क्या कर ली थी हडप ली थी बांगी के शरीक भाईयों के घर अत्यंत गरीबी थी भाईयों के पास कुछ था नहीं सब कुछ बांगी ने चीन लिया था तो उसके भाई बहुत ही दीन अवस्था में गरीबी के अवस्था में जी रह अब रणपत जी जो थे वो बीरपूर के सरपंच थे तो उनको निर्णे के लिए लोग बुलाते हैं उनके भाई बुलाते हैं बांगी के के आके हमारा निप्टारा कीजिए प्रभात एक बच्चा है वो पूछता है सर दाता रणपत जी मान गए क्या वो फैसला अपना निर्णे देने के लिए राजी हो गए तो अध्यापक कहते हैं वे इस अन्याय को सहन नहीं कर सके इसलिए मान गए परंतु और फिर वे रुक जाते हैं तो वो कहते हैं कि हाँ वो प्रुक क्या किसी ने रोक दिया तो कहते किसि ने उनको निर्णे नहीं लेने दिया तो अध्यापक बताते हैं क्योंकि बांगी बहुत ही घमंडी दुस्ट तता कप्ती था वे अपनी जीत की खातिर कुछ भी कर सकता था वो कहती हैं कि बेटा इनके जगड़ों में तो मत फस क्योंकि बांगी जो है वो बहुत ही घमंडी दूस्ट और कप्टी व्यक्ति है परंतु रणपत नहीं माना रणपत जी उनकी बात अपनी माता की बात नहीं मानते हैं उसे अपने न्याय पर तथा अपने लोगों पर कि तथा उसके शरीक परिवार एकत्रित हुए तथा सभी ने श्यपत ली कि दाता रणपत जो भी निर्णय करेंगे सभी को मनजूर होगा एकत्रित होना अर्थात इकठे होना जमा होना तो बाड़ी ब्रह्मन करके एक जगए है जम्मू में जहां सब लोग जमा हो गए और वहाँ पे सबने कहा कि रणपत जी जो भी निर्णय लेंगे वो हम उनके निर्णय को हम स्विकार करेंगे शपत लेनी यानि सबने कसम ली मैं अन्मीका एक बच्छी है वो पूछती है सरबांगी ने भी सपत ली वो कहती कि बांगी तो बहुत ही द Potato उन आमने पड़ा कि वो बहुत घमंडी व्यक्ति था और उसको लगता था कि मैं ही यहां का सब कुछ हूँ इसलिए उसने सोचा कि रणपत जो भी फैसला करेगा मेरे ही पक्ष्मे करेगा अब उसको पता था कि मैं सबसे अमीर हूँ मैं ही यहां का राजा हूँ तो जो निर्णय है वो भी मेरे पक्ष में आएगा विध्यार्थी सर फिर क्या हुआ अध्यापक कहते हैं तदू प्रांत पंचायत लगी तथा दाता रंपत ने सभी बात ध्यान से सुनी और फिर अपना न निर्णय देते हैं निर्णय सुनकर सब लोग अत्यांत प्रसन हुए सिर्फ बांगी इस निर्णय पर दुखी था क्यों दुखी था क्योंकि निर्णय बांगी के पक्ष में नहीं था वह तो शरीक भाईयों के पक्ष में था अब जब दाता रंपत जी ने निर्णय लिया तो लोग खुश हो गया अतियंत मने बहुत जादा क्यूंकि जो ये निर्ने था फैसला निर्ने मने फैसला वो उन्होंने भाईयों के पक्ष में गरीब जो भाई थे उनके पक्ष में दिया ना की जमीदार चाड़त के हक में इसलिए बांगी ने मन ही मन रंपत को मरवाने का निश्चे कर लिया। उसको बहुत गुस्सा आया कि मेरे पक्ष में इसने नहीं दिया है तो इसलिए उसने मन हमें सोच लिया कि मैं तो हर हालत में इस बंदे को मरवा कर ही रहूंगा। रमेश सर बांगी ने किस से मरवाया तो अध्यापक बताते हैं बांगी ने रनपत की हत्या के लिए बहुत से लोगों को लालच दिया परन्तु कोई कोração मांगा अब भंगी सबके पास जाता है सबको कहता है कि मार डालो मार डालो इस बंदे को मार दो मैं तुम्हें यह दूंगा यह दूंगा परंत difficulties लिए उनकी बात नहीं मानी यहां तक कि हेडी नाम का एक बहुत ही बदनाम जाट था उसने भी उनको मारने से इंकार कर दिया वे भी कहता है कि नहीं मैं रणपद जी को नहीं मार सकता परंटो बांगी भी कम चलाक नहीं था उसे कहीं से पता चला कि रणपद के मुसेरे भाई रणपद से इर्शा रखते थे अब पता नहीं कैसे पता चला बांगी को इस बात का पता चल गया और उससे उनकी शत्रूता है बस फिर क्या था उसने जैसे तैसे करके उन भाईयों को मना लिया उसने उनको बुलाया तथा उन्हें भड़का उकसा कर रणपत की हत्या के लिए तयार कर ल अब उनके जो मुसरे भाई थे उनको जो कजन थे उन्होंने उनको क्या किया धोके में रखके उलजा के शड्यंत्र में फसाके उनको मार डाला मौनिका सर मेरे बाबा जी कहते हैं बांगी को इस हत्या का भ्यंकर परिना भुगतना पड़ा उसे कोड की बिमारी हो गई शरीर के सभी अंग गल गए जहां तक कि उसके घर के लोग भी उसे छोड़ गए तो एक बच्ची है मौनिका वो बताती है कि उसको भी थोड़ी पह पहले पता था तो वो कहती है जो बांगी चाड़क था उसको क्या हुआ उसको कोड हो गया कोड क्या होता यह एक प्रकार का रोग होता है बिमारी होती है जिसमें शरीर के अंग जो है वो गल जाते हैं ठीक है तो धीरे धीरे गलने लगते हैं बहुत पीड़ा होती है बहु दिया अध्यापक बच्चों सत्य एवन्याय कभी निश्वल नहीं जाते सत्य एवन्याय की खातिर दाता रणपत के बलिदान को आज भी लोग समर्ण करते हैं वे हमारे अमर लोक श्रदान जली अर्पित करते हैं तथा उनका समर्ण करते हैं तो वह वहां पे जाते हैं अपना संबान उनके लिए प्रकट करते हैं विध्यार्थी सर आपने वास्ता में बहुत ही न्यायकारी सच्चे तथा आदर्श महापुरुश के बलिदान की गाथा सुनाई है हमें इस किसी के साथ यह पाठ जो है हमारा समाप्त होता है तो इस पाठ से बच्चों हम यह सीखते हैं कि हमें जहां तक हो सके हमें न्यायक की पत पर चलना चाहिए किसी का पचपात नहीं लेना चाहिए उसके लिए फिर चाहे हमें को कितना भी बड़ा बलिदान क्यों ना करना हमें भी सच्चाई के पद पर चलना चाहिए और इसके लिए हमें जो भी कीमत चुकानी हो वो हमें चुकानी चाहिए तो बच्चों ये आज का पाठ था आशा करती हो कि आप लोग को अच्छा लगा होगा अपनी किताबें खोलिए पढ़िए बहुत अच्छा पाठ है इसके प्रशन है रमेश की हाथ में किसका चित्र था तो रमेश की हाथ में दाता रणपत का चित्र था प्रशन दूसरा है दाता रणपत किस प्रकार के व्यक्ति थे तो हमने पाठ में पढ़ा कि वे बहुत ही न्यायकारी थे दानी थे नेक व्यक्ति थे दाता रणपत बहुत ही नियायकारी, दानी, नेक, शांती प्रिया और सत्यवादी व्यक्ती थे, वे कभी भी पच्छपात नहीं करते थे, कभी भी उन्होंने किसी का पक्ष नहीं लिया अगला प्रिश्न है, दाता रणपत को लोग क्यूं चाहते थे, वे लोगों में बहुत प्रिये थे, सबको प्रिये थे, तो लोग उनको इतना पसंद क्यूं करते थे, दाता रणपत को उनकी नियाय प्रियता, सत्यवादिता, नेकी, दानी और निक्षपक्षता के कारण लो पुरत मन को दान कर देते थे और साथ में निश्पक्षता का आर्थ होता है किसी का भी पक्ष नहीं लेते थे जिस कारण वे लोगों में बहुत ही प्रिये थे बांगी चाड़क ने रनपत को क्यों मरवाया था अब हमने पार्ट पे पड़ा कि रनपत को बांगी चाड़क ने मरवा दिया था क्यों बांगी चाड़क बहुत ही दोस्ट धोके बाज और घमंडी व्यक्ति था दाता रणपत ने उसके द्वारा हडपी जमीन उसके भाईयों को वापिस दिलवा दी थी इसी कारण बांगी चाड़क ने रणपत को मरवाया था क्यों मरवाया था क्योंकि बांगी चाड़क जो था वो बहुत ही दोस्ट धोके बाज और घमंडी व्यक्ति था कभी नहीं चाहता था कि मैं किसी से हारूं उसको हारना बिल्कुल पसंद नहीं था इसलिए जब दाता रणपत ने उसके पक्ष में फैसला निन्ने फैसला नहीं सुनाया तो वो बहुत नराज हो गया और इसी कारण उसने बांगी चाड़क ने रणपत जी को मरवा दिया अगला प्रश्न है माता आलमा के समझाने के बावजूद भी दाता रणपत जगड़ा निप्टाने से पीछे क्यों नहीं हुआ जब उनकी माता जी उनको कहती है माता आलमा कहती है कि आपने जगड़े में नहीं पढ़ना है परन्तु वे अपनी मा की बात नहीं मानते क्यों नहीं मानते वैसे तो हमें अपनी माता पिता की बात माननी चाहिए परन्तु यहां पर वे बात नहीं मानते क्यों नहीं मानते इसका उतर है माता आलमा के समझाने के बावजूदी दाता रनपत जगडा निप्टाने से पीछे नहीं हुआ क्योंकि उन्हें अपने न्याय और अपने लोगों पर पूर्ण विश्वास था क्योंकि रनपत जी को विश्वास था कि मैं सही न्याय दूँगा और साथ में मेरे लोग मेरे आसपास के लोग मेरे मेरा समर्थन करेंगे मुझे उन पर पूर्ण विश्वास है तो ये है हमारे अभ्यास के पीछे जो प्रशन उतर दिये गए है तो बच्चों आशा करती हूँ कि आप लोग को पाठ अच्छा लगा होगा आप अपने किताबों में पढ़िए ये पाठ और पाठ का आनन्द लीजिए तो इसी के साथ हमारा ये आज का हिंदी का पाठ यहीं पर समाप्त होता है आशा करती हूँ कि आप लोगो समझ आ गया होगा तो इसी के साथ मैं यहां पर खतम करती हूँ जुले